साथियों नमस्कार। साथियों, न्यू ईयर 2024 के साथ ही एक नया वीडियो लेकर के आए हैं और ये वीडियो ऐसे साथी जिन्होंने national livestock mission scheme के अंदर अप्लाई कर रखा है या जो साथी अप्लाई करना चाहते हैं और उनके माइंड में ये इश्यू आ रहा है कि इस स्कीम के अंदर हमारी प्रोग्रेस नहीं हो पा रही, सब्सिडी नहीं मिलती, लोन नहीं मिलता, तो उन सभी साथियों की क्वेरी को क्लियर करने के लिए गवर्नमेंट का जो अभी करंटली आप हमारे यहाँ डेट देख पा रहे हैं अट्ठा सत्ताईस दिसंबर 2023 का सेंट्रल गवर्नमेंट का ये ऑर्डर है। इसी के रिगार्डिंग हम आपके सामने बात करने जा रहे हैं। इस ऑर्डर के तहत पूरे देश भर के लगभग 100 किसानों को लगभग 17 करोड़ रुपए से की ज़्यादा की सब्सिडी की किस्त है वो केवल दिसंबर महीने के अंदर शुरू हुई है। तो एक महीने में हर लगभग हर महीने मीटिंग होती है, तो किसी महीने आ, किसानों की संख्या है वो सौ होती है तो किसी महीने किसानों की संख्या इसमें कम या ज़्यादा हो सकती है। वो आप लोग जो आवेदन करते हो उसी के आधार पे आगे मीटिंग होती है। तो ये हमने जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो ऑर्डर है उसी के ऑर्डर के ऊपर ही हम वीडियो बनाने जा रहे हैं ताकि आप सब भाइयों को ऑफिशियली पता चल सके कि इस national livestock mission scheme के अंदर कितना काम हो रहा है और किस किस तरह की आपने राज्य लेवल से आपकी फाइल पास होकर के आगे चली जाती है, जबकि सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पे भी उसके अंदर कई क्वेरी आ सकती है, वो भी आपको इस वीडियो में हम आगे आपको दिखाने जा रहे हैं, बिल्कुल ऑफिशियली चीज दिखाने हम जा रहे हैं। तो ये जैसे मैंने बताया ये अट्ठा सत्ताईस दिसंबर 2023 का ऑर्डर है और ये मीटिंग होती है, स्टेट गवर्नमेंट में भी मीटिंग होती है और सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर भी प्रोजेक्ट अप्रूवल जो कमेटी बनी हुई होती है उसकी मीटिंग होती है। तो अभी रिसेंटली जो मीटिंग हुई है वो दिसंबर महीने के अंदर 15 दिसंबर 2023 को जो मीटिंग हुई है, उस मीटिंग के अंदर जो एजेंडे रखे गए यानी जितनी फाइलें आई उसमें से कितनी फाइलें पास हो गई, कितनी फाइलें हैं वो पेंडिंग में रखी गई और पेंडिंग में रखी गई तो उसके पीछे क्या रीजन था, इन सभी बातों पे अपन इस वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे। तो ये वीडियो साथियों दिल्ली के अंदर जो पशुपालन विभाग है, मिनिस्ट्री ऑफ एनिमल हस्बेंड्री, वहाँ पे national livestock mission scheme के जो कमिश्नर साहब हैं डॉक्टर ओपी चौधरी साहब, उनके निर्देशन के अंदर ये मीटिंग होती है और इस मीटिंग के अंदर सभी राज्यों के जो डायरेक्टर होते हैं और इस नेशनल लाइव स्टॉक स्कीम के जो इंचार्ज हैं स्टेट लेवल के, वो सब रहते हैं और इसके अंदर पूरा जितनी फाइलें आती है उन सभी फाइलों पे इसमें चर्चा की जाती है। तो मैं आपको बताना चाहूँ, अभी पिछले ये जो मीटिंग हुई है इसके अंदर टोटल 125 फाइलें सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में आई थी अलग अलग राज्यों से पास होकर के आगे अप्रूवल के लिए। उसमें से आप यहाँ पे देख पा रहे हैं अप्रूवल ऑफ 77 ईडीपी यानी इंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट ये प्रोग्राम के अंदर, इसके अंदर जो फाइलें आई टोटल, उसमें से 77 फाइलें इसमें पास हुई है, अप्रूव हो चुकी है। कंडीशनल अप्रूवल 22 यानी 22 ऐसी फाइलें हैं जो अप्रूव तो हो चुकी है पर उनके अंदर डॉक्यूमेंट में माइनर फर्क है। माइनर कोई छोटी छोटी गलती होने की वजह से उनको ये बताया गया कि हाँ आपकी फाइल पास हो जाएगी, यदि आप इसके अंदर ये सुधार कर दोगे तो आपकी फाइल है वो पास हो जाएगी। तो ये कंडीशनल अप्रूवल है 22। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं approval for the release of second instalment of subsidy, यानी जो साथी कह रहे हैं कि सब्सिडी नहीं आती, यहाँ पे अभी रिसेंटली 11 साथियों की सब्सिडी भी दूसरी किस्त आई है, पहली किस्त किस्त नहीं दूसरी किस्त आई है सब्सिडी की। तो ये भी इस वीडियो के अंदर टोटल आपको बताएंगे कि कौन कौन से राज्य के अंदर सब्सिडी की सेकंड किस्त मिली है और कौन कौन से राज्य के अंदर सब्सिडी की फर्स्ट किस्त के लिए आगे प्रपोज हुआ है, अप्रूव हुआ है। तो सबसे पहले ज़्यादातर तो मैं आप साथियों को, लगभग साथियों को पता है, मैं आपको बता दूं कि महाराष्ट्र के अंदर इस स्कीम पे काफ़ी काम हो रहा है। किसान भी इतने एक्टिव हैं महाराष्ट्र के, जो अपनी फाइल को बिल्कुल प्रॉपर तरीके से लगा रहे हैं और डॉक्यूमेंट जो अपने को तैयार करना होता है सभी चीज़ें अच्छी तरीके से तैयार करके अप्लाई करते हैं, तो उनके फार्मों के अंदर बहुत कम इश्यूज आते हैं। तो उनका जो फाइलें उनकी पास हो रही है वो ज़्यादा हो रही है और उनको जो सब्सिडी मिल पा रही है वो ज़्यादा इसीलिए मिल पा रही है क्योंकि उनकी फाइल में कहीं कोई दिक्कत नहीं होती। जब डॉक्यूमेंट की आपकी फाइल के अंदर कोई दिक्कत नहीं है तो गवर्नमेंट उसे अप्रूव करती है। तो आंध्र प्रदेश की यदि अपन बात करें तो यहाँ पे छः एप्लीकेशन एस एल ई सी ने भेजी थी आगे, S L E C eligible होकर के और डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री के पास में गई थी। उसमें से पांच एप्लीकेशन तो अप्रूव हो चुकी है और एक एप्लीकेशन को कंडीशनली अप्रूवल दी गई है, उसके अंदर कोई डॉक्यूमेंट का इशू था। जो पांच एप्लीकेशन अप्रूव हुई उनमें से पांचों को 95 लाख की सब्सिडी अप्रूव हो गई है उनकी, और जो एक अप्रूवल बाकी रही रखी है इन्होंने कंडीशनल अप्रूवल जिसको दिए उस भाई की 25 लाख रुपए की सब्सिडी इन्होंने यहाँ पे दिखाई है। ऐसे ही अरुणाचल प्रदेश के अंदर तीन फाइलें भेजी थी जिसके अंदर दो को फाइनल अप्रूवल मिल चुकी है और एक को कंडीशनल अप्रूवल। ऐसे ही आसाम की जो फाइल थी उसमें से दो को अप्रूवल फाइनल मिल चुकी है जबकि एक को कंडीशनल अप्रूवल है। ऐसे ही हरियाणा से भी, क्योंकि हरियाणा लगभग सभी राज्यों के साथियों ने इस स्कीम के अंदर आवेदन कर रखा है, हरियाणा से तीन फाइलें लगाई गई थी जिनकी सब्सिडी की अमाउंट है वो 75 लाख बन रही थी, तो उसमें से एक फाइल पास हो चुकी है, उसका 25 लाख रुपए सब्सिडी रिलीज भी हो चुकी है। ऐसे ही हिमाचल प्रदेश में से दो फाइलें लगी हुई है, इसके लिए भेजी गई थी। ऐसे ही कर्नाटका से आठ फाइलें लगी हुई थी, आठ में से छह फाइलें यहाँ पे अप्रूव हो चुकी है और एक फाइल को कंडीशनल अप्रूवल दी गई है, जबकि एक फाइल यहाँ पे रिजेक्ट भी हुई है, यानी रिटर्न भी की है। तो आपका स्टेट से आगे सेंट्रल गवर्नमेंट में जाने के बाद में भी वहाँ पे भी फाइल की चेकिंग होती है और यदि वहाँ पे आपकी फाइल प्रॉपर नहीं है, यदि बाई चांस किसी मिस्टेक की वजह से राज्य स्तर की कमेटी के द्वारा कोई गलती उसमें छूट जाती है तो भी वहाँ सुधार किया जाता है और आपके पास में वो दोबारा रिटर्न आती है। तो जैसे कर्नाटका की एक किसान साथी की फाइल है वो रिटर्न भी आई है। ऐसे ही केरला में एक ने किया था। मध्य प्रदेश के अंदर दो फाइलें लगी थी, दोनों की दोनों पास हुई है। महाराष्ट्र के अंदर मैंने आपको पहले भी बताया कि महाराष्ट्र की सबसे ज्यादा फाइलें वो क्लियर हो रही है। उसके पीछे उनकी अवेयरनेस जो किसानों की है, उनकी जानकारी जो है, वो जो फाइल लगा रहे हैं, वो जो डॉक्यूमेंट साथ में लगा रहे हैं, वो सब चीजें उसमें इंपॉर्टेंट होती है। तो महाराष्ट्र के अंदर आप देख पा रहे हैं थर्टी एट फाइलें लगी थी और उनका छह सौ सत्तर लाख रुपए, लगभग छह सौ सत्तर लाख रुपए का उनका सब्सिडी के लिए भेजा गया था, जिसमें से 38 में से 24 फाइलें उसमें अप्रूव हो चुकी है। छह फाइलों की कंडीशनल अप्रूवल दी गई है, यानी टोटल 30 फाइलें हो गई और 8 फाइलें महाराष्ट्र के अंदर भी रिटर्न की गई है और लगभग 5 करोड़ से ज़्यादा की सब्सिडी भी उनको रिलीज की गई है, यानी 578 लाख रुपए की सब्सिडी है वो रिलीज की गई है। तो किसानों को सब्सिडी मिल रही है। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट भी जो अप्लाई कर रहे हैं उनको फर्स्ट इंस्टॉलमेंट मिल रही है। ये जो आप सामने सब देख पा रहे हो ये फर्स्ट इंस्टॉलमेंट वाले हैं जिनकी पहली बार फाइल वहां पे गई है और पहली बार में ये सब्सिडी उनकी रिलीज हुई है। ऐसे ही नागालैंड के अंदर, मिजोरम में, सिक्किम में, तमिलनाडु के अंदर, महाराष्ट्र के बाद में अभी तक दूसरी जो पोजीशन पे जो राज्य चल रहा है वो तमिलनाडु चल रहा है। तो तमिलनाडु की 26 फाइलें एसएलसी के द्वारा आगे भेजी गई थी department of animal husbandry centre government के अंदर। उसमें से सात फाइलों को कंडीशनल अप्रूवल मिली है, जबकि 19 फाइलों को अप्रूवल फाइनल दी गई है। इसमें से एक भी फाइल रिजेक्ट नहीं हुई और लगभग चार करोड़ से ज़्यादा की सब्सिडी उन किसानों के खाते के अंदर इस स्कीम से गई है। तो ये मैंने आपको बताया कि टोटल अलग-अलग राज्यों के अंदर अलग-अलग इस तरह की फाइलें लगी हुई है, जिसमें से आ, मैंने आपको बताया कि 125 फाइलें इस आ, मीटिंग के अंदर इस प्रपोजल में वहां रखी गई थी, उसमें से 99 फाइलें हैं वो क्लियर हो चुकी है और 26 फाइलें 26 फाइलें रिटर्न की गई है, उसके अंदर डॉक्यूमेंट्स की कमी थी। अब कमी क्या थी वो आगे अपन साथ में चर्चा करेंगे।
और इसके अंदर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि 1728 लाख रुपए यानी 17 करोड़ 28 लाख रुपए किसानों के खाते के अंदर या बकरी पालकों के खाते के अंदर सब्सिडी की पहली किस्त है वो जा चुकी है केवल एक महीने के अंदर। तो जो भाई ये बार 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 ये बात बोलते हैं कि नेशनल लाइव स्टॉक मिशन के अंदर कोई प्रोग्रेस नहीं हो रही, प्रोग्रेस हो रही है स्टेट गवर्नमेंट पे भी, सेंट्रल गवर्नमेंट पे भी, पर जो इश्यू आ रहा है वो किसान की अवेयरनेस की वजह से ही इश्यू आ रहा है। अब अवेयरनेस की वजह से इश्यू क्या है उस पे अपन आगे इस पे मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, जिसके अंदर सारी चीजें इसके अंदर अपने को बताई गई है। इसमें आप ये लिस्ट देख पा रहे हैं, list of proposal approval in thirteenth PAC held on 15 दिसंबर 2023 यानी 2023। तो इसके अंदर जैसे मैंने आपको बताया टोटल 125 फाइलें आई, उसका सबका यहाँ पे डिटेल दिया गया है और जो इश्यू आया है, जो रिमार्क आया है वो किस तरह का आया है, इस पे अपन साथ में चर्चा करते हैं। जैसे पहला यहाँ पे आप ये कोई मध्य प्रदेश से कोई किसान साथी हैं, इन्होंने Goat Farming के लिए अप्लाई किया था और उसके अंदर इनकी फाइल है वो अप्रूवल हुई है। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट के लिए इनको 25 लाख रुपए के लिए इनकी हुई है और दूसरे जो किसान साथी हैं उनकी भी फाइल अप्रूवल हुई है। जबकि जो कंडीशनल अप्रूवल का मैंने बताया, यानी जिसके कोई डॉक्यूमेंट में थोड़ी बहुत कोई कमी थी या इस तरह की चीजें थी, उसका मैंने बताया, उसकी अपन बात करते हैं। आगे ये आंध्र प्रदेश के कोई किसान साथी हैं, इनकी जो फाइल है इसके अंदर अप्रूव्ड हुई है, यानी इन्होंने यहाँ पे 250 भेड़ों पे फाइल लगाई और साथ में 250 प्लस 13 का इन्होंने अपनी फाइल बना करके लगाई। जबकि गवर्नमेंट की जो गाइडलाइन है NLM की, उसके अंदर यहाँ पे आप क्लियर कट देख पा रहे हैं कि या तो हमारी गाइडलाइन 200 प्लस 10 के लिए है और या हमारी गाइडलाइन है वो 300 प्लस 15 के लिए है। तो या तो आप 200 प्लस 10 के अंदर फाइल लगाइए या आप 300 प्लस 15 के अंदर फाइल लगाइए। बहुत से ऐसे साथी बार बार ऐसे आते भी हैं केसेस कि हम 50 के लिए फाइल लगा दें या हम 150 के लिए लगा दें, हम 250 के लिए लगा दें, जबकि ऐसा स्कीम के अंदर नहीं है। आप स्कीम की गाइडलाइन के अलावा हट करके यदि कोई काम करते हैं तो वो फिर उसके अंदर आपकी अप्रूवल को रोक लिया जाता है। तो इनकी बाकी सारी चीजें ठीक थी, पर इस इतना इश्यू था, इसकी वजह से इनकी फाइल है वो अभी यहाँ पे फाइनल अप्रूवल इसको नहीं दिया गया। इसके बाद जो एक सेकंड केस है वो भी ठीक इसी तरह का है। इन्होंने भी लगभग 250 भेड़ों की और 13 मेल उसके साथ में रखे हैं, 250 फीमेल और तेरह मेल जो रखे हैं उसके अंदर भी यही कारण इन्होंने डाला है। फिर कर्नाटका की और जितनी भी फाइलें हैं या अदर किसी भी स्टेट की फाइलें हैं, सब फाइलें अप्रूवल हुई है। मिजोरम की हुई है, हिमाचल प्रदेश की हो रही है, तमिलनाडु की हुई है, यानी लगभग लगभग जिस किसान ने अपने डॉक्यूमेंट सही तरीके से लगाई हैं सबकी फाइल क्लियर हुई है। यहाँ पे आप तमिलनाडु से कोई किसान साथी है, उन्होंने भेड़ पे डाला हुआ है, इसके अंदर अपन देख रहे हैं approved state has recommended the subsidy of इसके अंदर लगभग ये कह रहे हैं कि यहाँ पे सब्सिडी का जो इश्यू किसान के आया है, इन्होंने कम टोटल जो प्रोजेक्ट की कॉस्ट है वो इन्होंने कम रखी है। तो टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट कम रखने की वजह से जैसे 10 लाख रुपए सब्सिडी है तो 10 लाख रुपए सब्सिडी तब आएगी जब आपकी फिक्स कैपिटल जो है वो 20 लाख से ज़्यादा का आपका प्रोजेक्ट होगा। तो इनकी जो प्रोजेक्ट की टोटल कॉस्ट है वो कम रही है, उसकी वजह से टोटल इनकी सब्सिडी नौ लाख तिरासी हजार रुपये बन रही है। तो इन्होंने यहाँ पे लिखा है कि नौ लाख तिरासी हजार पचास रुपये आपकी सब्सिडी खाते के अंदर आएगी, यानी हमने अप्रूवल दी है उसके अकॉर्डिंग आपकी 10 लाख रुपए नहीं आएगी जबकि नौ लाख तिरासी हजार रुपये आएगी। तो ये सब चीजें हम बार बार हमारा जो भी वीडियो होता है उसके अंदर हमने बताया है कि आपकी जो फिक्स कैपिटल है वो 20 लाख से ज़्यादा होगी तभी आपके खाते के अंदर उसकी जो सब्सिडी है वो 10 लाख रुपए आ पाएगी। यदि आपकी फिक्स कैपिटल 20 लाख से कम है तो फिर उसका 50 परसेंट सब्सिडी ही आपके अकाउंट में आएगी, जैसे इस केस के अंदर यहाँ पे दिखाया गया है। ऐसे ही जैसे दूसरा केस अपन यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये भी तमिलनाडु से कोई साथी हैं, इन्होंने बकरी पे फाइल, इन्होंने Goat पे फाइल लगाई है। तो इनके केस के अंदर भी यहाँ पे अपने को उन्नीस लाख चौबीस हजार सात सौ पचास रुपये की सब्सिडी यहाँ पे दिखाई गई है। इन्होंने हो सकता है 200 भेड़ों के लिए, बकरियों के लिए यहाँ पे लगाया हो, तो टोटल कॉस्ट है वो इनकी 40 लाख से कम बनी है। तो 40 लाख से कम बनने का मतलब उसकी सब्सिडी है वो 50 परसेंट रह जाएगी, 20 लाख नहीं हो पाएगी। तो ऐसे ही आगे अपन तमिलनाडु की या और जितनी भी फाइलें देख पा रहे हैं सब के अंदर उनको अप्रूवल दी गई है। फिर एक तमिलनाडु का ही फिर एक एक्स्ट्रा अलग से केस और है, उसके अंदर भी यही सब यही बातें हैं कि उनके केस के अंदर भी सब्सिडी है वो उनकी कम रहेगी, यानी चौदह लाख रुपए सब्सिडी रहेगी, क्योंकि इन्होंने जो वर्किंग कैपिटल है उसको ज़्यादा डाल दिया होगा, फिक्स कैपिटल इन्होंने कम डाली है, तो सब्सिडी बार बार वही बात कि फिक्स कैपिटल पे डिपेंड करती है। फिर ये एक मध्य प्रदेश की एक फाइल है, फोडर एंड फीड पे इन्होंने प्रपोजल डाला हुआ है, उसके अंदर अप्रूव्ड हुई है, not as per DPR total eligible capital cost जो सड़सठ लाख रुपए यहाँ पे दिखाई गई है उसके अंदर इनके इश्यूज हैं। तो आप जब भी DPR आप बनवाते हैं, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट जब आप बनवाते हैं, तो आप यदि सही प्रोजेक्ट रिपोर्ट नहीं बनवा पाएंगे तो उसकी वजह से आगे जाकर के भी फाइनल स्टेज पे भी इश्यूज है वो आ जाते हैं, उसके अंदर रिमार्क्स है वो आ जाते हैं। तो आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना होता है, चाहे डिटेल की बात हो, चाहे आपके प्रोजेक्ट रिपोर्ट की बात हो, चाहे अपने डॉक्यूमेंट्स की बात हो। तो महाराष्ट्र के, कर्नाटक के, तमिलनाडु के काफ़ी भाइयों के इसके अंदर अप्रूवल है वो यहाँ पे मिली है। फिर एक मध्य प्रदेश का एक किसान साथी है जिन्होंने पोल्ट्री पे इस स्कीम के अंदर एप्लीकेशन है वो डाली थी, इसके अंदर अप्रूव्ड यहाँ पे दिखाया गया है।
हाँ, इन्होंने ये एक साथी है महाराष्ट्र से, इन्होंने पोल्ट्री पे फाइल डाली है। तो टोटल जो इन्होंने प्रोजेक्ट की कॉस्ट बनाई है वो इन्होंने बनाई है यहाँ पे बावन लाख रुपए के लगभग बनाई है। और उसके अंदर, इसके अंदर जैसे मैंने बताया कि वर्किंग कैपिटल और फिक्स कैपिटल, यानी फिक्स कैपिटल वो कैपिटल जो आपकी एक बार में लगती है, तो इन्होंने इनकी फिक्स कैपिटल है वो छियालीस लाख रुपए इन्होंने यहाँ पे दिखाई है और वर्किंग कैपिटल छह लाख रुपए दिखाई है। तो मैंने फिर आपको बता रहा हूँ कि जो सब्सिडी मिलती है वो फिक्स कैपिटल पे मिलती है, वर्किंग कैपिटल पे नहीं मिलती। तो फिक्स कैपिटल यानी छियालीस लाख रुपए जो इनकी है उसकी आधी सब्सिडी यहाँ पे तेईस लाख पैंतीस हजार सात सौ पच्चीस रुपए की सब्सिडी इनको ही, इतनी ही सब्सिडी रिलीज होगी। तो जब भी आप फाइल का काम करते हैं तो ये चीजें देखना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीजें जब भी अपन डालते हैं तो वो जो गवर्नमेंट की गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग अपन डालें। तो आगे फिर गोट के अंदर यहाँ पे अपने को इसी तरह के इश्यूज दिखाए गए हैं। ये इन्होंने 250 की फाइल लगा दी, जबकि 250 के लिए कोई गवर्नमेंट की स्कीम ही नहीं है। तो आपकी DPR से रिलेटेड सबसे ज़्यादा इश्यू आ रहे हैं, बाकी फिर डॉक्यूमेंट से रिलेटेड भी इसके अंदर काफ़ी तरह के किसानों के इनमें इश्यूज आए हैं, जिनकी सबकी अप्रूव्ड दिखाई गई है। इन किसानों की किसी के भी कोई भी इश्यू नहीं है, इनकी फाइल है वो पास होकर के और आगे गई है। फिर एक पिगरी की एक दोबारा से फाइल आई है, उस फाइल के अंदर भी इसी तरह का जो दिखाया गया है, यानी छोटी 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 कोई किसान उसके अंदर कमी रखेगा, उसकी वजह से ये सब तमाम जो चीज़ें हैं वो आ रही है। फिर एक कर्नाटका की गोट पे एक फाइल लगी हुई है जिसके अंदर 500 गोट पे है ये शायद, तो एक करोड़ नौ लाख रुपए का टोटल इन्होंने बनाया है। तो इसके अंदर as per DPR total eligible capital है वो 90 लाख रुपए ही इसके अंदर है, यानी वर्किंग कैपिटल इन्होंने यहाँ पे 19 लाख के आसपास में दिखा दी और फिक्स कैपिटल 90 लाख ही दिखाई है, तो 90 लाख का हाफ सब्सिडी है, यानी 45 लाख रुपए ही सब्सिडी मिल पाएगी। यानी ये छोटी छोटी गलती अपन खुद कर देते हैं और फिर बाद में ये बोलते हैं कि बोला गया था 50 लाख रुपए सब्सिडी मिलेगी। 50 लाख रुपए सब्सिडी तब मिलती जब वर्किंग कैपिटल एक करोड़ रुपए होती, तब जाके अपने को 50 लाख रुपए सब्सिडी मिल पाती। तो वर्किंग कैपिटल और फिक्स कैपिटल किसान को इतना ज़्यादा नहीं पता होता, पर जब भी आप किसी सीए से या किसी भी एक्सपर्ट से आप फाइल जब बनवाते हैं तो ये चीज़ें अपने को क्लियर करनी होती है। तो ये टोटल सेवेंटी सेवन, सेवन जो फाइलें हैं ये क्लियर हुई है। इसके बाद में मैं आपको बताऊं प्रपोजल कंडीशनली अप्रूव्ड, यानी ऐसी फाइलें जिनके अंदर थोड़ा सा ज़्यादा मिस्टेक था तो उनको एक शर्त के आधार पे उनकी एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लिया कि ठीक है आपकी एप्लीकेशन हम एक्सेप्ट कर रहे हैं, पर आपको ये जो कमियां हैं इनके अंदर सुधार करना पड़ेगा। तो कंडीशनल अप्रूवल के अंदर भी उत्तराखंड की एक फ़ाइल है जो सबसे पहले आप देख पा रहे हैं, गोट के ऊपर है। तो इसके अंदर the amount of loan approved, यानी आपकी अमाउंट है वो अप्रूव्ड हो जाएगी, लोन के लिए अप्रूव्ड हो गई। In the loan sanction thirty four lakhs which is less than the amount declared in the portal, यानी आपने पोर्टल पे, जब आप पोर्टल पे आवेदन करते हो तो उस समय पोर्टल पे भी अपने को लिखना होता है कि हम कितना लोन लेंगे, टोटल प्रोजेक्ट की कॉस्ट कितनी रहेगी और सब्सिडी हमारी कितनी आएगी। उसमें और आपकी प्रोजेक्ट फ़ाइल के अंदर दोनों के डाटा मिसमैच हैं तो आपकी फ़ाइल रुक जाएगी। और उसका जो डाटा है उसमें और आपका जो फाइनल बैंक से लोन सैंक्शन हुआ है उसमें भी यदि दिक्कत आ रही है, जैसे आपने 25 लाख रुपए का स्टार्टिंग के अंदर जब फ़ाइल लगाई थी तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट में लिखा था और 25 लाख रुपए आपने एप्लीकेशन जब ऑनलाइन की थी उस समय लिखा था, और बैंक ये कहता है नहीं 25 नहीं मैं तो आपको 22 लाख रुपए ही लोन दूँगा, तो उस केस के अंदर आपको एक लेटर अलग से लगाना होता है कि जो तीन लाख रुपए का जो डिफरेंस बच रहा है, जो मेरे को बैंक लोन नहीं दे रहा, वो तीन लाख रुपए मैं खुद लगाऊँगा। आप ये लेटर लगा देते हैं तब तो कोई इश्यू नहीं है, और यदि आप लेटर नहीं लगाते तो फिर ये यहाँ पे इस तरह का इश्यूज है वो आता है। तो उस केस में फिर यहाँ पे मांगा जाता है कि आप अपना सेल्फ डिक्लेरेशन लेटर जो डिफरेंस अमाउंट है उसका इसके अंदर साथ में लगाइए। तो इस तरह का जैसे यहाँ पे self contribution of deduct amount of three lakhs and S I A, यानी दोबारा से इसको ये लगा करके आपको एस I A से क्लियर ये चीज करवानी पड़ेगी। दूसरा जो तमिलनाडु का केस है उसके अंदर भी आ, इस तरह की है, इसके अंदर की जो आपकी साइट की पिक्चर जो लोकेशन की जगह जिसे जीआई टैगिंग के नाम से जानते हैं या आपकी लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड की जो फोटो मांगी जाती है तो वो यहाँ पे इस फाइल के अंदर नहीं लगाई हुई, तो उसके लिए यहाँ पे ये इन्होंने लिखा है। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं। ज़्यादातर अभी तक किसान साथी कोई कहेगा कि सर इसमें राजस्थान का तो कहीं कोई नाम ही नहीं आ रहा। राजस्थान का नाम इसलिए नहीं आ रहा कि राजस्थान से जो भी फाइल जा रही है, राजस्थान की सबसे अच्छी बात यही है कि राजस्थान से बिल्कुल एक एक पॉइंट को नोट करके आगे फाइल जाती है, तो जो आगे फाइल जाती है उसमें कोई करेक्शन नहीं आता, तो जो भी फाइल जाती है वो ऑलमोस्टली अप्रूव हो जाती है। तो अदर कई ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे इतना माइनर यदि नहीं देखा जाता तो फिर उनका सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो कमेटी होती है प्रोजेक्ट अप्रूवल कमेटी, वहाँ पे भी इनकी मॉनिटरिंग की जाती है और फिर उस तरह से ये आप रिमार्क सामने देख पा रहे हो। तो ऐसे ही तमिलनाडु के, कर्नाटका के काफ़ी इसके अंदर किसान है, जैसे इसमें मैंने बताया था कि 22 ऐसी फाइलें हैं जो कंडीशनली अप्रूवल हुई है। तो ज़्यादातर महाराष्ट्र और तमिलनाडु के ही किसान इस चाहे अप्रूवल वाले के अंदर हो या कंडीशनल अप्रूवल वाले के अंदर हो, उनका नंबर लगभग लगभग दोनों स्टेट से ही इसके अंदर आया है। आगे इसमें महाराष्ट्र का भी फिर किसान की यदि अपन बात करते हैं तो भी फ़ीड एंड फोडर से रिलेटेड इन्होंने लगाई है तो उसके अंदर भी यानी प्रॉपर गाइडलाइन के अकॉर्डिंग जो गाइडलाइन का रूल है वो फॉलो नहीं किया, जिसकी वजह से फिर दोबारा अपने को इस तरह के इश्यूज बार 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 यही सब चीज़ें अपने को देखने को मिलती है। तो ये सब चीज़ें हैं। फिर नागालैंड के दो पिग के केस आप यहाँ पे देख पा रहे हैं तो उनके केस के अंदर भी कि आपने जो साइट का फोटोग्राफ है वो प्रॉपर तरीके से इसके अंदर नहीं लगा पाया। फिर fund utilization subsidy fund shall be utilized for the establishment of new infrastructure unit only. यानी कई बार ऐसे साथी बार बार फोन हमारे पास में भी आते हैं कि सर हमारे पास में पहले से सौ बेड है, हमारे पास में शेड बना हुआ है, हम अप्लाई कर दें क्या? उस केस में यदि आप अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे केवल लिखा गया है कि ये जो सब चीजें हैं वो आप न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करते हैं, नया फार्म स्टेबल करते हैं उसके लिए है। तो यदि आप नया करेंगे तो आपको मिलेगा, या आपने पहले से सब कुछ कर रखा है और आप फिर उसके बाद में पुराने सिस्टम पे आप यदि लोन लेना चाहते हैं या सब्सिडी लेना चाहते हैं तो उसके अंदर नहीं है। ये सारी चीजें यहाँ पे क्लियर इसके अंदर की गई है। यानी पहले गाइडलाइन के अंदर भी ये सारी चीजें लिखी है और फिर भी गाइडलाइन से हट करके भी यदि कोई साथी ने अप्लाई किया है तो उस केस के अंदर भी ये चीजें जो प्रोजेक्ट अप्रूवल कमेटी है उसने ये सारी चीजें बताई है। अब सबसे मेन चीज जो मैंने बताया कि ऐसे किसान साथी हैं जिनकी दूसरी किस्त भी उनके खाते के अंदर आ गई है, तो इसी कमेटी के अंदर यानी approval approved for release of second installment of subsidy in thirteenth PAC held on 15 December 2023 के अंदर, यानी दिसंबर के अंदर जो मीटिंग हुई उसके अंदर 11 जो किसानों की सब्सिडी आई है। यशपाल खन्ना मध्य प्रदेश के हैं, इन्होंने पोल्ट्री पे अप्लाई किया था और इनके खाते के अंदर दूसरी सब्सिडी की किस्त भी इनके खाते के अंदर आ चुकी है। इनकी 9 लाख रुपए की सेकंड इंस्टॉलमेंट थी। इसके बाद में मकबूल खान साहब हैं जिन्होंने गोट पे अप्लाई किया था, मध्य प्रदेश से हैं, इनकी भी इनके खाते के अंदर सब्सिडी आ चुकी है। इनकी टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट है वो शायद इनकी 89 लाख थी, जिसमें से उन्नीस पॉइंट तिरसठ, उन्नीस पॉइंट तिरसठ लाख रुपए दो बार इनके खाते के अंदर आया है। फिर एक मध्य प्रदेश से कोई साथी है, उन्होंने साइलेज पे अप्लाई किया था, उनकी भी 22 लाख रुपए सेकंड जो इंस्टॉलमेंट है वो आई है। ऐसे ही पोल्ट्री पे, पिग पे, गोट पे मध्य प्रदेश से, आंध्र प्रदेश से, कर्नाटका से जितने भी किसान साथी हैं जिनकी सेकंड सब्सिडी के लिए जिन्होंने अप्लाई किया था, उन सब साथियों की यहाँ पे अपने को सब्सिडी दिखाई जा रही है। जैसे यहाँ पे 4 लाख आई है, यदि उसका टोटल 4 ही लाख बन रहा होगा, यहाँ पे 12 लाख आई है, यहाँ 9 लाख आई है, यहाँ 22 लाख रुपए आई है। इससे पहले भी इनके खाते में बाईस लाख रुपए या बीस लाख रुपए पहले आई होगी, ऐसे ही यहाँ पे चौबीस लाख रुपए सब्सिडी आई है। इसीलिए यहाँ पे भी आप देख पा रहे हैं फर्स्ट इंस्टॉलमेंट के अंदर और ये सेकंड इंस्टॉलमेंट के अंदर, यानी टोटल इनकी जो प्रोजेक्ट की कॉस्ट है वो एक करोड़ से कम बन रही थी, निन्यानवे पॉइंट तैंतालीस लाख रुपए बन रही थी। तो यहाँ पे चौबीस लाख और उनहत्तर हजार रुपए की इनकी दो दो अलग अलग किस्तें आई है, तो टोटल इनकी पचास लाख रुपए से कम रही है। मैंने आपको बार बार ये बताया है कि आपकी यदि एक करोड़ से ज़्यादा का टोटल फिक्स कैपिटल होगी तो आपकी पचास लाख रुपए सब्सिडी आएगी, यदि कम रहेगा तो उसकी हाफ आएगी, आधी आएगी। यहाँ आप देख पा रहे हैं मध्य प्रदेश के अंदर हिंदू सिंह डांगी करके कोई किसान है, उन्होंने गोट पे अप्लाई किया था, उनकी जो टोटल कॉस्ट है वो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक सौ बारह लाख रुपए, यानी एक करोड़ बारह लाख रुपए है, तो उसका आधा यानी पचास लाख रुपए सब्सिडी आई है। पच्चीस लाख रुपए की ये सेकंड किस्त है और पच्चीस लाख रुपए की ये फर्स्ट किस्त इनके अकाउंट के अंदर आई हुई है। तो ये टोटल ग्यारह ऐसे किसान थे जिनकी सब्सिडी इस महीने के अंदर, दिसंबर महीने के अंदर दो हज़ार तेईस के अंदर साल के अंतिम समय में इनकी सब्सिडी है वो आई है। तो इस सेकंड सब्सिडी के लिए भी आपको अप्लाई करना पड़ता है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यदि आपके खाते में पहली सब्सिडी आ गई और आप अपने घर पे आराम से बैठ गए कि सेकंड सब्सिडी आ जाएगी, ऐसा नहीं होता। आप जब अपना हंड्रेड परसेंट अपना वर्क कंप्लीट कर लेते हैं, आपने 500 बकरियों पे अप्लाई किया है, आप 500 बकरियां रख लेते हैं, उनका इंश्योरेंस करवा लेते हैं, उनके लिए शेड बना लेते हैं, फिर आप आगे अप्लाई करते हैं कि हमें सेकंड सब्सिडी दी जाए, तब फिर दोबारा से आपके यहाँ पे टीम आती है, वो वेरीफाई करती है और फिर वो प्रोजेक्ट अप्रूवल कमेटी के पास में भेजती है। और फिर वहां से जैसे ये आप 11 किसान साथियों की फाइलें आप देख पा रहे हैं, इन सब की सेकंड सब्सिडी के लिए इनकी किस्त है वो रिलीज हो गई। तो आप सभी साथी जो इस वीडियो को सुन रहे हैं या जिन साथियों ने इस वीडियो को सुना है, बार बार मैं यही बात हम प्रत्येक वीडियो में कहते हैं, आपका डॉक्यूमेंट कंप्लीट होगा तो इन सब चीज़ों के अंदर टाइम नहीं लगेगा। यदि आपके डॉक्यूमेंट कंप्लीट नहीं है तो आपकी फाइल है वो एक एक साल तक भी चल सकती है। तो जितने भी 10 से 12 डॉक्यूमेंट हमने पिछले वाले वीडियो के अंदर भी बताए हैं और इसके अंदर भी बार बार साथ साथ में जो क्वेरीज आई है उसके आधार पर चर्चा की है, सब डॉक्यूमेंट के साथ में अपनी फाइल को लगाएं और ऑथेंटिक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनवा करके लगवाएं। जो प्रोफेशनल प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो बनाने का काम करते हैं सीए या जो भी साथी हो, उनकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनवा करके लगवाएं ताकि कोई इशू ना आए। आ, कई बार कोई किसान नेट से कोई प्रोजेक्ट रिपोर्ट डाउनलोड कर ली और उसको ऐसे तैसे करके जैसे भी लगा दिया, फिर बाद में पता चलता है कि उसके अंदर रिमार्क आ रहे हैं बार बार या उसके अंदर कुछ आ रहा है, क्योंकि वो सब चीज़ें आपके अकॉर्डिंग नहीं है। तो इसी तरह से साथियों आप भी अपना इस national live stock mission scheme के अंदर मैं होपफुल हूं कि आप में से अधिकतर साथियों को ये इंश्योर हो गया होगा कि हाँ गवर्नमेंट के अंदर सब कुछ अच्छा हो रहा है, गवर्नमेंट किसानों को सब्सिडी के लिए जो स्कीम लेकर के आई थी इसका इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है और किसान भाइयों को या पशुपालकों को, जैसे साइलेज पे किसी ने किया है तो उसके अकाउंट में भी सब्सिडी आई है, पिगरी पे किया है तो भी सब्सिडी आई है, पोल्ट्री पे किया है तो भी सब्सिडी आई है, सीप पे किया है तो भी सब्सिडी आई है। ऐसा नहीं है कि सब्सिडी केवल भेड़ और बकरी पे है, सब्सिडी मुर्गी पालन पे भी है, सब्सिडी पिग फार्मिंग पे भी है और सब्सिडी साइलेज प्रोडक्शन के अंदर यानी फोडर प्रोडक्शन का कोई लगाता है तो उस पे भी है। तो आज की इस वीडियो के लिए धन्यवाद साथियों, आपने बहुत बहुत प्यार दिया। जो पिछला वर्ष अपना निकला है उसके अंदर आ, आप सभी साथियों ने, मैं उम्मीद करता हूं कि हमने जो वीडियो आपके साथ में साझा किए हैं उनका बहुत बहुत फ़ायदा उठाया होगा, सबको अच्छा लाभ मिला होगा। हम इसी न्यू वर्ष के अंदर और ज़्यादा कोशिश करेंगे, और ज़्यादा एनर्जी के साथ में और ज़्यादा हम रिसर्च करेंगे इस स्कीम के बारे में, और अदर भी कोई स्कीम आती है या पशुपालन से बकरी पालन से संबंधित जो आप साथियों के को जो क्वेरीज रहती हैं, जो आपके इश्यूज रहते हैं, उनको सोल्व करने का इसी नए साल के साथ में भी हम शुरू रखेंगे। आप सभी साथियों को एक बार हैप्पी न्यू ईयर एंड सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद साथियों।